हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, आज बहुत ही खास एपिसोड होने वाला है क्योंकि ये आपकी डिमांड पर है। SME ipo, क्या ये एक स्कैम है? क्या यहाँ पैसा लगाना मतलब डूबना है, या यहाँ पैसा लगाना यानी बहुत ही मोटा पैसा कमाना है? तो आप लोगों की डिमांड को आज मैं पूरा करूंगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन अगर एक बार इस वीडियो को देख लिया तो आपको SME ipo को लेकर जिंदगी में कभी डाउट नहीं रहेगा, ये मेरा वादा है। तो मैं Mukul Agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे जब भी मैं लाइव आता हूं या वीडियो अपलोड होती है आपको पता चल सकेगा, सीखेंगे और कमाएंगे। सबसे पहले जानते हैं SME ipo क्या है, और इसे जानने से पहले ipo के बारे में भी थोड़ा सा जानना जरूरी है। ipo का full form initial public offering होता है। ipo का मतलब जब कोई कंपनी पहली बार शेयर पब्लिक को इन्वेस्ट करने के लिए ऑफर लाती है, इसे ipo कहते हैं। ipo प्राइमरी मार्केट के द्वारा आता है। ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसके द्वारा कोई कंपनी आम जनता तक अपने शेयर की बिक्री सार्वजनिक तौर पर करती है। लिमिटेड कंपनियां ipo इसलिए लाती हैं जिससे स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हो सके, जिसमें पब्लिक अगर शेयर खरीदना चाहती है तो एप्लीकेशन के द्वारा अप्लाई कर सकती है। कंपनी को जब सारे एप्लीकेशन प्राप्त हो जाते हैं तो कंपनी पूंजी के बदले इन शेयर्स को पब्लिक को इशू करती है और इस तरीके से कंपनी के शेयर पब्लिक तक पहुंचते हैं और कंपनी को इसके बदले में पैसा मिल जाता है और उसका वो यूज करते हैं। और इसके बाद इन शेयर्स को स्टॉक मार्केट में खरीदा या बेचा जाता है और इस तरीके से कंपनी अपने एक्सपेंशन के लिए ipo के माध्यम से पैसा जुटा लेती है। तो ipo को पब्लिक इशू भी कहा जाता है और ipo को हमेशा पब्लिक के सामने लाया जाता है और पब्लिक भी भर भर के प्यार करती है। कोई भी ipo में इन्वेस्ट करके एक तरीके से उस कंपनी में ऑनरशिप की हिस्सेदारी कर रहा है, यह समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। ipo के बाद एसएमई क्या है, अब इसको समझते हैं। स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइज को सामान्य तौर पर एसएमईज के तौर पे जानते हैं। ये भारत के सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का अहम हिस्सा है। एसएमई का कैपिटल कॉस्ट कम होता है, इसमें रोजगार के अवसर बनते हैं। साल 2022 में भारत में कुल 66 लाख नए इंटरप्राइज रजिस्टर्ड हुए हैं। ज्यादातर प्राइवेट कंपनी होती है जिनको प्राइवेट इन्वेस्टर फंड करते हैं। हालांकि आप पब्लिक इन्वेस्टर से भी फंड जुटा सकते हैं, बस आपको अपने एसएमई को पब्लिक करना होगा। अब बात करते हैं कि आखिर SME ipo होता क्या है। तो ये ipo की तरह ही होता है। एसएमई में कुछ ब्रोकर सप्लाई करते हैं और वो भी किसी खास शहर में, शेयर मार्केट की दुनिया में नया ही कॉन्सेप्ट कह लीजिए जो पिछले कुछ सालों से चल रहा है और बहुत कम इन्वेस्टर इसके बारे में जानते हैं। भारत में पहला एसएमई 23 जनवरी 2022 को रजिस्टर्ड हुआ, यानी सिर्फ 10 साल पुरानी कहानी है। और इस कंपनी का नाम बीसीबी फाइनेंस लिमिटेड था। इसकी फेस वैल्यू टेन रुपीज पर शेयर थी। एसएमई पर पहला आईपीओ तेजो इंजीनियरिंग लिमिटेड का था। 4 सितंबर 2012 से 6 सितंबर 2012 को आया था। SME ipo में खरीदने के लिए आपके पास डीमेट अकाउंट का होना ज़रूरी है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ज़ीरोधा अपस्टॉक एंजल किसी के साथ भी खोल सकते हैं और अगर आप अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको स्पेशल Telegram में भी ऐड कर देंगे और कभी-कभी स्टॉक के लेवल भी मिल जाएंगे, तो फटाफट कर लीजिए। SME IPOs के जो आईपीओ होते हैं स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइज के द्वारा इशू होते हैं। एसएमईज को प्राइवेट इन्वेस्टर से एक फंडिंग होती है, लेकिन जब एसएमईज की फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट प्राइवेट इन्वेस्टर से पूरी नहीं होती है तब एसएमई कंपनियां आईपीओ इशू करती हैं कि भैया पैसा तो चाहिए। आईपीओ खत्म होने के बाद एसएमई के स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होते हैं। एसएमई के शेयर खरीदकर पब्लिक इन्वेस्टर्स कंपनी में स्टेक होल्डर हासिल कर लेते हैं। अब SME ipo का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझते हैं कि कैसे कोई एसएमई कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट होती है और कैसे SME ipo लाते हैं। तो एसएमई को 1956 के तहत रजिस्टर्ड कंपनी एक्ट में होना चाहिए। एसएमई का फेस वैल्यू न्यूनतम 1 करोड़ रुपया और अधिकतम 25 करोड़ होना चाहिए। एसएमई का नेट टेंजिबल एसेट 1.5 करोड़ रुपए होना चाहिए। एसएमई को कम से कम 3 साल का ट्रैक रिकॉर्ड दिखाना जरूरी है। अगर वो पार्टनरशिप, प्रोप्राइटरशिप, एलएलए फर्म में कन्वर्ट होकर बने तो एसएमई की अपनी वेबसाइट होनी चाहिए। आईपीओ फाइल करने के बाद कंपनी के प्रमोटर को कम से कम 1 साल तक नहीं बदलना चाहिए और एसएमई को डीमेट सिक्योरिटीज में ट्रेड करने के लिए सहमत होना चाहिए। एसएमई को डिपॉजिटरी के साथ करार में होना चाहिए। अब हमें यह जानना जरूरी है कि एसएमई की लिस्टिंग का क्या प्रोसेस है। तो एसएमई ऐसे प्रोफेशनल्स को हायर करती हैं जो हैवी पेपर वर्क और अदर कंप्लायंस फॉर्मेट को पूरा कर सके, जो आईपीओ इशू करने में लगते हैं। प्राइवेट एसएमई को पब्लिक में जाने से पहले इन स्टेप को फॉलो करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो आईपीओ प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले एक मर्चेंट बैंकर की नियुक्ति होती है। मर्चेंट बैंकर को अंडरराइटर नाम से भी जाना जाता है, जो मार्केट एक्सपेक्टेशन में एक्सपर्ट होते हैं। अंडरराइटर्स ही आईपीओ रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स को ड्राफ्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिसमें फेस वैल्यू का डेटा, शेयर्स का सेलिंग प्राइस भी शामिल है। एसएमई द्वारा प्रदान किया गया डेटा सटीक और गलती नहीं होना चाहिए। इस बात को नियुक्त बैंक को सुनिश्चित करना पड़ता है। पब्लिक में जाने से पहले अपनी कंपनी का इंफॉर्मेशन इन्वेस्टर को चाहिए, जैसे ऑपरेशन हो, प्रोस्पेक्ट हो, और इन सब के लिए अंडरराइटर डॉक्यूमेंट तैयार करता है जिसे डीआरएचपी कहते हैं। अब डीआरएचपी से पोटेंशियल इन्वेस्टर कंपनी के फाइनेंशियल डेटा को एनालाइज कर पाता है, जिसके बाद वो मार्केट इवैल्यूएशन करके इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लेता है कि भैया हम करें या ना करें। और जब कंपनियां रेगुलर आईपीओ फाइल करती है तब उन्हें सेबी को डीआरएचपी सबमिट करना होता है। हालांकि एसएमई का सेबी से कोई लेना देना नहीं होता है और यही गेम है जिसको हम आगे कवर करेंगे। एसएमई का डीआरएचपी स्टॉक एक्सचेंज से वेरीफाइड होना चाहिए, आईपीओ को एडवर्टाइज करना चाहिए और उसके लॉन्च डेट को अनाउंस करना चाहिए। एक बार जब स्टॉक एक्सचेंज ड्राफ्ट को अप्रूव कर देता है, उसके बाद अंडरराइटर्स को आईपीओ के ओपनिंग और closing date, IPO issue price और आईपीओ की प्री डिटरमाइंड लॉन्च डेट को घोषित करना होता है। इस दौरान सिर्फ अंडरराइटर्स, बैंक और स्टॉक एक्सचेंज के पास कंपनी के पब्लिक में जाने के प्लान का पूरा इंफॉर्मेशन होता है। उसके बाद नए आईपीओ की एडवर्टाइजमेंट और मार्केटिंग पब्लिक इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करती है। आईपीओ को ओपनिंग डेट पर लॉन्च करना आखिरी स्टेप होता है। Investor minimum lot of share को क्लोजिंग डेट से पहले सब्सक्राइब कर सकते हैं और अलॉटमेंट स्टेज क्लोजिंग डेट के बाद आता है, जहां नंबर ऑफ इन्वेस्टर को शेयर अलॉट किया जाता है। और आफ्टर द आईपीओ जब ऑफिशियली प्राइवेट मार्केट में लॉन्च हो जाता है, तब कंपनी इन्वेस्टर को शेयर अलॉट कर चुकी होती है और फिर क्या, कंपनी पब्लिक कंपनी बन जाती है और इसके साथ ही अन्य इन्वेस्टर सेकेंडरी मार्केट से कंपनी के शेयर खरीद सकते हैं। और SME ipo और रेगुलर आईपीओ में ये खास अंतर है। कंपनी आईपीओ के लिए कंपनी का साइज मुख्य रूप से जरूरी है, लेकिन SME ipo में एक करोड़ मिनिमम, अधिकतम पच्चीस करोड़। रेगुलर आईपीओ के लिए एक हजार कम से कम अलॉटी होने चाहिए, वहीं पर SME ipo के लिए फिफ्टी अलॉटी होने चाहिए। नॉर्मल आईपीओ केस में डीआरएचपी और अन्य डॉक्यूमेंट को सेबी वेरीफाई करता है। SME ipo की देखरेख स्टॉक एक्सचेंज करता है, ये फर्क है। रेगुलर आईपीओ का एप्लीकेशन साइज दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच होता है, वहीं पर SME ipo का एप्लीकेशन साइज एक लाख रुपए होता है, जिसके चलते इसमें इन्वेस्ट करने वाले लोग कम होते हैं क्योंकि लॉट अमाउंट बड़ा होता है। और SME ipo के पिछले रिकॉर्ड को यहां देख सकते हैं, जो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। अब सवाल आता है कि क्या हमें SME ipo में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्यों इसे कहा जाता है या तो बम्पर रिटर्न है या स्कैम है। तो इन चीज़ों को हम समझते हैं, जानते हैं, क्योंकि पहले वाली बात एज एन इन्वेस्टर आपको समझना ज़रूरी था। साल 2012 में SME ipo चलन में आया, जिसके बाद बीएसई एसएमई एक्सचेंज में 2017-18 तक SME ipo की लिस्टिंग बढ़ती गई, लेकिन इस ट्रेंड में बदलाव भी देखने को मिला। 17-18 तक 62 SME ipo आए थे, वहीं साल 2020-21 में यह संख्या घटकर हो गई 11, और यही ट्रेंड हमें एनएसई में भी देखने को मिला।
यानी 2015-16 तक SME ipo की संख्या तेजी से बढ़ी और 8 से बढ़कर 92 तक पहुंच गई। उसके बाद 17-18 तक भारी गिरावट देखी गई। हालांकि इस साल 2021 के चौथे क्वार्टर में आपको वापस से रिकवरी दिखी। यहां पर SME ipo में इन्वेस्ट करना रिस्की होता है। इसमें हाई रिटर्न के चांस के बराबर ही हाई रिस्क होता है। SME ipo का उद्देश्य होता है कम से कम 50% शेयर रिटेल इन्वेस्टर को दिए जाए। वैसे तो चाहे आप नॉर्मल आईपीओ जाएं या इस आईपीओ जाएं, प्रॉफिट और लॉस दोनों है, वो कहीं से बचा हुआ नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी चीज है जो यहां पर मिसिंग होती है। यहां पर हमें कुछ चीजें देखना चाहिए। अब मैं एक डेटा दिखाता हूं जो आपको बहुत हेल्प करेगा समझने में कि इन्वेस्ट करें या ना करें। 2022 में अभी तक 31 SME ipo आए हैं, जिनमें से 17 SME ipo को खरीदना इन्वेस्टर के लिए फायदे का सौदा रहा। इनमें से अगर बात करें अच्छी परफॉर्मिंग कंपनी की, तो एम प्रियन कैजुअल लिमिटेड ने 31 मार्च 2022 को अपना आईपीओ लाया था। कंपनी ने 37 रुपीस प्रति शेयर शेयर रखे थे। आज टॉप गेनर है और आज के डेट में अगर वैल्यू देखें तो 270 रुपीस के पा, पास है। 633% का लाभ हुआ। दूसरे नंबर पर जयंत इंफ्राटेक है, इशू प्राइस 67 का था। आज के डेट में बात करें तो तीन सौ चौवन रुपए के पास है, यानी आईपीओ खरीदने वाले को चार सौ उनतीस परसेंट का लाभ हुआ। इसी तरीके से रचना इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड का आईपीओ 10 जनवरी को आया था। कंपनी ने एक सौ पैंतीस रुपए इशू प्राइस में अपना आईपीओ लाया था। आज के प्राइस की बात करें तो छह सौ पचपन रुपया है, यानी तीन सौ पचासी परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। तो आप एक साइड रिटर्न की बात तो देख रहे हो, टॉप गेनर की बात तो देख रहे हो, आपको खुशी भी मिल रही है, लेकिन जब टॉप गेनर हैं तो टॉप लूजर भी हैं। तो हमने आपको टॉप गेनर बताया, अब मैं आता हूं टॉप लूजर जिसने लोगों को बर्बाद कर दिया। जी हां, बर्बाद। जेनस कॉर्पोरेशन लिमिटेड 2020 की फरवरी में आईपीओ लाई थी। लिस्टिंग प्राइस पचास रुपए पर था, लेकिन आज सिर्फ सात रुपए। अब बताइए पैसा डूबा कि नहीं डूबा? 84%, 85% का लॉस हुआ या नहीं हुआ? इसी तरीके से माधव कॉपर लिमिटेड फरवरी 2020 में आया था, लिस्टिंग प्राइस एक सौ दो रुपए पर शेयर था। आज के डेट में प्राइस कितनी है? सत्ताईस रुपए पैंतीस पैसे। 73% के पास का लॉस। ट्रेडर को लॉस हुआ या नहीं हुआ? ट्रैकिंग टॉस डॉट कॉम अगस्त 2020 में आया था, एक सौ पांच रुपए की लिस्टिंग प्राइस थी। अगर आज के डेट में हम बात करें तो यहां पर इस शेयर में 29 रुपीस की प्राइस रह गई, बहत्तर परसेंट का लॉस हो गया। बर्बाद किया कि नहीं? यानी आपके सामने डेटा है दोस्त कि अच्छा है तो बुरा भी है।
तो कई सारे ऐसे नाम हैं। वहीं पर अगर 2022 की बात करें तो 24 SME ipo लाने वाली कंपनी घाटे में चल रही है। जी हाँ, 24। भाटिया कलर्स कैम लिमिटेड के इन्वेस्टर को 42.81, इवोक रेमटीज लिमिटेड के इन्वेस्टर को 39.41, global long life hospital research limited के इन्वेस्टर को 47%, phone for communication India limited के इन्वेस्टर को 43.2% का नुकसान उठाना पड़ा। तो दोस्त आपके सामने है। अब सवाल आता है ये मामला क्या है? तो देखिए, एक्चुअली नुकसान इसलिए होता है कि उन्हें लिस्ट होने के लिए सेबी के नियम के अंतर्गत आना ही नहीं होता है, आसानी से लिस्ट हो जाती है। उनका हिस्ट्री क्या है, उनकी एक्चुअल हालात क्या है, इन्वेस्टर को पता ही नहीं चलता है, जिसके कारण ये घाटे वाली कंपनियां भी बहुत ही तामझाम के साथ लिस्ट हो जाती हैं। आपको जानकर हैरानी होगी, 20 से 25% ही एसएमई कंपनियां आगे चलकर सफल होती हैं। तो भैया क्या होगा, 75% ने तो लोगों को डुबा दिया, 75% ने तो लोगों को बर्बाद कर दिया। तो अब आप क्या बोलोगे हेडलाइन के बारे में जो मैंने डाला था, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए क्या बोलोगे। तो भैया आप खुद समझदार हो, जब सिर्फ 25% रिटर्न दे रहा है, 75% डुबा रहा है, तो रीजन है भैया रिस्की बेट है, लॉट साइज बहुत बड़ा है, सेबी पिक्चर में है ही नहीं, डिफरेंट रूल है, कई सारी चीजें गायब हैं, तो वहां पर भैया कोई भी कंपनी आके लिस्ट हो जाती है। तो यहां पर इन चीजों को तामझाम से जो लाया जाता है, उस तामझाम को मैंने खोलने की कोशिश की, जिससे आप हर एक प्रोस्पेक्ट को समझ सको। हर सोना सोना नहीं होता है, वहां पर बहुत सारी चीजें देखने समझने की जरूरत होती है और तब जाके पैसा लगाना पड़ता है। तो ड्यू टू दैट रीजन, जहां पे जान रहे हो कि सिर्फ 25% है, तो वहां पे नॉर्मल रिटेल भाई के बस की बात है उस कंपनी को समझना, या किसी एक्सपर्ट के बस की बात है। तो जब एक्सपर्ट के बस की बात है तो that's the big reason, expert को लगाने दीजिए। आपके अगर समझ की बात है तो आप लगा लीजिए। तो ये है मेरा क्लियर कट व्यू जो मैंने आपके साथ शेयर किया। आप अगर एग्री करते हो तो लाइक करके शेयर करना मत भूलना, क्योंकि घर घर बात पहुंचेगी तभी हमारा हिंदुस्तान कमा पाएगा। Thank you so much.